Like fraction. अब ये Like fraction क्या होता है, Like fraction क्या होता है? अब आपको ना Like fraction में एक चीज और ध्यान रखनी होती है जो कि हमेशा होती है। Like fraction ना हमेशा दो, तीन, चार, पाँच होने चाहिए, एक नहीं होना चाहिए। जब भी हम Like fraction निकालते हैं ना तो फिर एक नहीं होना चाहिए, एक से ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि वो ना फ्रैक्शंस में होते हैं, फ्रैक्शंस में होते हैं। इसकी मैं डेफिनेशन लिख देता हूँ, fractions having same denominator called like fraction. यानी कि जैसे यहाँ पर मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ, four upon eight, three upon eight, five upon eight और फाइव अपॉन एट। तो ये जो है ना Like fraction है, ये जो है Like फ्रैक्शंस हैं, क्योंकि जो डिनोमिनेटर है वो क्या है, सेम है, तो फिर ये हो गए Like fraction. यानी कि जब भी को, जब भी एक से ज़्यादा फ्रैक्शंस होती हैं और उनके डिनोमिनेटर सेम होते हैं ना, तो फिर वह Like फ्रैक्शंस कहलाती हैं। अब मैं एक और एग्जांपल ले लेता हूँ, five upon six, three upon six और सेवन अपॉन सिक्स। अब यहाँ पर एक ट्विस्ट है कि ये दोनों जो हैं प्रॉपर fraction है। आप ये देख रहे हो वन टू, ये दोनों जो हैं वो क्या हैं, प्रॉपर fraction है। बट ये जो तीसरा fraction है ना वो है इम्प्रॉपर fraction.
तो अब ये Like fraction हुई। बस आपको डेनोमिनेटर देखना होता है, चाहे वह इम्प्रॉपर fraction हो या फिर प्रॉपर fraction हो, चाहे वो इम्प्रॉपर fraction हो तीनों या फिर प्रॉपर fraction हो तीनों, आपको बस डिनोमिनेटर पे ध्यान देना होता है कि डिनोमिनेटर सेम है या फिर नहीं। अगर डिनोमिनेटर तीनों का सेम है तो फिर वो Like fraction हो जाएगी, तो फिर वो है Like fraction हो जाएगी। अब सेवन अपॉन एट, अब क्या यह Like fraction है? अब हम डिनोमिनेटर देखें तो फिर फर्स्ट एंड थर्ड का तो सेम है बट सेकंड का सेम नहीं है, बट सेकंड का सेम नहीं है। दो, इन दोनों का तो एट है बट इसका जो है सेकंड का उसका सेवन है। तो अब क्या यह Like fraction हुई? नहीं हुई, नहीं हुई, क्योंकि जो तीनों है ना, तीनों फ्रैक्शंस, उसमें तो डी, उसमें दो फ्रैक्शंस का तो डिनोमिनेटर सेम है बट दूसरे का नहीं है, बट दूसरे का नहीं है, तो ये Like fraction नहीं होगी। हमेशा ध्यान रखना है, अगर आपको जितनी फ्रैक्शंस दी जाएं, अगर उसमें एक भी fraction ऐसी निकल गई ना जिसका डिनोमिनेटर सेम नहीं है, बस वह Like fraction नहीं होएगी।